हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है SHARDEY SAMRIDDHI GUIDANCE और मैं हूं CA PRIYANKA PUROHIT। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो है हमारे जो कन्वोकेशन होने वाला है 2023 में, उसके ऊपर जानकारी, इन्फॉर्मेशन सारी की सारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इसके पहले भी मैंने एक कन्वोकेशन के ऊपर वीडियो डाली है, उसको ज़रूर देख लीजिएगा। और जब मेरा कन्वोकेशन होने वाला था यानी कि 22 में सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर को, उसके हिसाब से मैंने एक वीडियो डाली थी, वो भी आप रेफर कर सकते हैं इस यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए अब फटाफट ICAI की एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट के ऊपर चलते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, अभी हम ICAI की वेबसाइट के पेज पर हैं, होम पेज पर हैं। यहाँ पर आपको इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट के सेक्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, सबसे लेटेस्ट यानी कि जो कल यानी कि सेवनटीन्थ जैन को notification आई है कन्वोकेशन के रिगार्डिंग, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें लिखा है कि next ICAI convocation will be held at the following cities as per the following dates mentioned. ये बात इंपॉर्टेंट है for members who are enrolled during the period from first of May 2022 to thirtieth September 2022। क्योंकि नवंबर अटेम्प्ट के जो स्टूडेंट्स हैं हमारे, नवंबर 22 के जो स्टूडेंट्स हैं जो सीए बन गए हैं, वो एलिजिबल हैं ही नहीं। समझ रहे हैं ना बात कि ये कन्वोकेशन किन के लिए होने वाला है। नवंबर 22 के स्टूडेंट्स के लिए तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला, क्योंकि नवंबर की तो उनकी एग्जाम से बाद में हुई थी। ये उनके लिए होने वाला है जो क्लियर कर चुके, यानी कि आप मई के स्टूडेंट कह सकते हैं, मई के स्टूडेंट, मई 22 के स्टूडेंट्स जो क्लियर कर लिए और वो मेंबरशिप के लिए अप्लाई कर चुके हैं, उनका कन्वोकेशन हो सकता है अगर आपने थर्टीएथ सितंबर 22 के पहले रजिस्टर कर लिया होगा। सिटीज़ में होने वाला है, आप अपने हिसाब से, स्टेट के हिसाब से और सिटी के हिसाब से देख सकते हैं कौन कौन सी डेट्स को हैं। एलिजिबल मेंबर्स को इंडिविजुअली इंटीमेट किया जाएगा by giving the details of venue, timing etcetera by the respective regional offices. करना है कि आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं कन्वोकेशन में या नहीं। मेरे हिसाब से तो करना ही चाहिए, अगर आपको एलिजिबल है तो करना ही चाहिए, क्योंकि अगली बार मोस्ट प्रोबेबली आप अटेंड नहीं कर सकते हैं। ये ट्रैवल अरेंजमेंट्स कुछ भी अगर होते हैं वो आपको अपने हिसाब से करने होंगे, या फिर आप एक बार अपने रीजनल ऑफिस या फिर ब्रांच ऑफ ICAI से कांटेक्ट कर सकते हैं। अब हम चलते हैं कि मुझे जो ईमेल आया था वो कैसा था। ये देखिए, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर 22 को मेरा कन्वोकेशन होने वाला था। उसके लिए मुझे ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर को ईमेल आ गया था। और क्योंकि मैं मुंबई में रहती हूँ तो मुझे मुंबई के जो कन्वोकेशन या फिर आप कह सकते हैं वेस्टर्न रीजन WIRC से मुझे मेल आया था कि मुंबई में दादर में होने वाला है। और उसमें जैसे लिखा हुआ था कि फर्स्ट ऑफ सितंबर 21 से लेके थर्टी अप्रैल 2022 तक का था और मेंबरशिप नंबर भी इन्होंने मेंशन किए गए हैं। तो फिर उसके बाद यानी कि फर्स्ट ऑफ मई से लेके अभी सितंबर तक का होने वाला है।
कन्वोकेशन में क्या क्या करना है आप देख सकते हैं कि कितने बजे आपकी रिपोर्टिंग टाइमिंग बताया गया है और ये first come first serve basis पे होगा, ये भी बताया है। अगर आपको इन केस आपकी सर्टिफिकेट ऑफ मेंबरशिप या अगर आपने सीओपी के लिए अप्लाई कर दिया था, अगर वो आप पहले से रिसीव कर चुके हैं तो आपको वो अपने साथ कैरी करना है, नहीं तो आपको वो कैसे देंगे आपके कन्वोकेशन के दौरान। तो अगर इनकेस आपको मेंबरशिप सर्टिफिकेट और सीओपी अगर आपके पास आ गया है तो वो लेके जाइएगा। बाकी आपको एक इंपॉर्टेंट बात ये याद रखनी है कि भाई ड्रेस कोड स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, फॉर्मल ड्रेसिंग है, मेल और फीमेल के लिए अलग अलग बताई हुई है, ये ऐसा आपको मेल आ जाएगा। यहाँ पर आपको कन्वोकेशन किट मिलेगा, मेंबरशिप सर्टिफिकेट मिलेगा, कन्वोकेशन गाउन मिलेगी और ये फूड कूपन दिया जाएगा। तो ये सब कुछ मेरे जो सेंटर था यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट था। अगर कहीं कहीं क्या होता है कि कन्वोकेशन गाउन ड्रेस के लिए आपको कुछ डिपॉजिट करना होता है तो आप अपने सेंटर के हिसाब से पूछ सकते हैं उनको एक बार। देखिए यहाँ पे एंड में एक आता, अच्छा हाँ, आपको अगर पेरेंट्स को कंपनी करना है या किसी को और को लेके जाना है तो ये भी आप अपने सेंटर से पूछ लीजिए, क्योंकि मुंबई में बहुत ज़्यादा क्राउडेड हो गया था, बहुत ज़्यादा पास आउट थे, नंबर ऑफ पास आउट्स बहुत ज़्यादा थे, तो यहाँ पर तो बिल्कुल भी अलाउड नहीं था। और ये एक गूगल फॉर्म दिया है, इसको आपको फिल करना होता है। यहाँ ये फिल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर आप ये फिल नहीं करेंगे तो आप अटेंड नहीं कर सकते हैं कन्वोकेशन। तो इनकेस अगर आपको ईमेल आता है तो इसे ज़रूर फिल करके आपको कंफर्म करना है। और अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि कन्वोकेशन के रिलेशन में मैंने ऑलरेडी दो वीडियो पोस्ट कर रखी है, उनकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उन्हें भी चेकआउट कर सकते हैं। और बाकी कोई भी डाउट रहे तो आप मुझे भी पूछ सकते हैं। और ICAI की जो हेल्पलाइन नंबर है वो फ्लैश हो रहे होंगे वीडियो के स्क्रीन के ऊपर, उसे भी आप, उस पर भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। So that's it for this video. अगर आप कन्वोकेशन के लिए एलिजिबल हैं तो I would request कि भाई ज़रूर जाइएगा, अपने लाइफ टाइम अचीवमेंट के मोमेंट को ज़रूर कैप्चर करिएगा, एंजॉय करिएगा। So that's it for this video. This is me CA Priyanka Purohit.